सीएसआईआर-सिंफर की ओर से वन वीक वन लैब concept पर काम अभी शुरू होने वाला है और 22 से लेकर 26 तारीख तक ये कैंपेन चलेगा और इसकी शुरुआत कल से हो रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए संस्थान के निदेशक अरविंद कुमार मिश्रा जी हैं। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्या कॉन्सेप्ट है और किस तरीके से सिम्फर का योगदान, जो हम कह सकते हैं कि साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, इनका क्षेत्र माइनिंग और फ्यूल रिसर्च में है, तो किस तरीके से ये समाज में योगदान दे रहे हैं, देश में योगदान दे रहे हैं, इन तमाम बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले जानते हैं ये जो कल से इनका कैंपेन शुरू हो रहा है वो उसमें क्या कुछ खास है।
धन्यवाद दिवाकर जी। ये जो वन वीक वन लैब कार्यक्रम है, इसका आह्वान हमारे माननीय मंत्री जी, जो science and technology, honourable minister science and technology doctor Jitendra Singh ji ने किया था जनवरी माह में। सी एस आई आर में कुल सैंतीस लेबोरेटरीज़ हैं और सभी लेबोरेटरीज़ अपने अपने क्षेत्र में कार्य कर रही हैं, जो कि physical sciences, chemical sciences, biological sciences, information sciences सभी विषयों पर कार्य कर रही हैं। और इसमें जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, इनोवेशंस हो रहे हैं, उसका भारतीय औद्योगिक इकाइयों को और स्टार्टअप्स को इसका फ़ायदा, लाभ पहुंच सके, इसके लिए वन वीक वन लैब कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है सभी लेबोरेटरीज़ में, ताकि सैंतीस वीक इसमें लगेंगे। और इन सप्ताहों के दौरान हम स्कूल के बच्चों के साथ, कॉलेज के बच्चों के साथ, इंडस्ट्रीज़ के साथ, स्टार्टअप्स के साथ एक कनेक्ट कर पा रहे हैं और उनको ये बता पा रहे हैं कि क्या टेक्नोलॉजीज़ हम डेवलप कर रहे हैं और किस दिशा में हमें जाना है, ताकि हम आत्मनिर्भर भारत बनने में अपना योगदान दे सकें। और जो स्टार्टअप्स हैं इसका लाभ लेकर अपने स्टार्टअप्स को और आगे बढ़ाएंगे। इसी के, इसी सोच के साथ ये वन वीक वन लैब कार्यक्रम किया जा रहा है।
संस्थान की ओर से कई प्रयास हो रहे हैं और ये जो वन वीक वन लैब का कॉन्सेप्ट है, इसके जरिए कई चीज़ों को प्रचारित और प्रसारित भी किया जाएगा। हम बातचीत कर रहे हैं संस्थान के निदेशक अरविंद कुमार जी से, उनसे फिर एक बार जानते हैं कि किस तरीके से कल जो एमओयूज होगा उसमें क्या कुछ खास होगा और कौन-कौन से बड़े इंडस्ट्रीज इनके साथ आ रहे हैं।
कल वन वीक वन लैब programme का इनॉग्रल प्रोग्राम है। इसमें हमारी सेक्रेटरी डॉक्टर एन कलाई सेल्वी, जो सेक्रेटरी हैं डी एस आई आर की, वो भाग ले रही हैं, वो उद्घाटन कर रही हैं। और इस कार्यक्रम में एम ओ यूज़ जो होंगे वो अडानी इंडस्ट्रीज़ के साथ में हैं, टाटा स्टील के साथ में हैं, वेदांता के साथ में हैं और एन आई टी रायपुर के साथ में है और Indian Institute of Petroleum Engineering Visakhapatnam के साथ होगा। इन एम ओ यूज़ का ध्येय है जिसमें हम कुछ साझा तौर पर टेक्नोलॉजी डेवलप करेंगे जो इंडस्ट्रीज़ के लिए लाभकारी होगा और संस्थान के लिए भी लाभकारी होगा।
वन वीक वन लैब के कॉन्सेप्ट को लेकर कई एमओयूज भी होंगे और साथ ही साथ संस्थान किस तरीके से काम कर रहा है और जो हम कह सकते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में इनका क्या कुछ योगदान है, ये लोग जान सकेंगे, पूरी दुनिया जान सकेगी। और साथ ही साथ इस संस्थान में जो हम कह सकते हैं वैसे बच्चे, वैसे यूथ वो भी आ सकेंगे जो इनोवेशंस के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं और साथ ही साथ नॉन निहाल जो हमारी यंग पीढ़ीज है उन्हें भी इस दौरान संस्थान में विजिट करने का मौका मिलेगा। अपने सहयोगी राज मनोहरन के साथ मैं दिवाकर कुमार, दूरदर्शन समाचार, रांची।